हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं कृतिका पांडे और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइज़, आज का हमारा टॉपिक है VAT in Tally ERP nine. अब VAT में आज हम ये सीखेंगे कि Tally ERP9 में VAT को कैसे एक्टिवेट किया जाता है और VAT के ledgers कैसे क्रिएट किए जाते हैं। फिर इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि VAT की एंट्री कैसे की जाती है। पहले मैं आपको बता दूं VAT के बारे में थोड़ा सा कि VAT की फुल फॉर्म होती है value added tax. और VAT का मतलब ये होता है कि जब भी हम कोई बिजनेसमैन होते हैं और हम किसी से कोई सामान परचेज करते हैं और परचेज करने के बाद में हम किसी दूसरे को जब थोड़े से पैसे बढ़ा के सेल करते हैं, तो परचेज करते टाइम अगर हमने तेरह परसेंट VAT किसी को पे किया है और फिर सेल करते टाइम अगर हम उसको कुछ थोड़ा सा ज़्यादा पैसे बढ़ा के किसी को सेल करते हैं तेरह परसेंट VAT के साथ में, तो ख़रीदने और बेचने के बीच में जो हमारी कॉस्ट जो बढ़ जाती है ना, उस बढ़ी हुई कॉस्ट का जो टैक्स होता है वो हमें गवर्नमेंट को पे करना होता है, उसे ही हम कहते हैं VAT. तो होता क्या है कि जैसे अगर किसी से हमने 200 का कोई सामान परचेज किया तो उस पर अगर हमने तेरह परसेंट VAT दिया, फिर उसके बाद हमने वो सामान किसी को 200 के बजाय 300 का सेल कर दिया, तो वो जो बीच में सौ रुपये का जो डिफरेंस आ रहा है उसका जो तेरह परसेंट VAT है वो जाता है गवर्नमेंट को। तो जो बीच में सौ रुपये का डिफरेंस आता है उसे हम value-added कहते हैं और उसका जो टैक्स हम गवर्नमेंट को पे करते हैं उसे हम value added tax कहते हैं। ठीक है, तो अब हम चलिए देख लेते हैं कि VAT को कैसे एक्टिवेट किया जाता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम क्रिएट कर लेंगे एक अपनी नई कंपनी, जिससे हम आपको स्टार्टिंग से पूरा प्रोसेस बता पाएँ। तो VAT के नाम से हमने यहाँ पर एक कंपनी क्रिएट कर ली है और अब हम VAT को इनेबल करने के लिए प्रेस करेंगे एफ इलेवन। एफ इलेवन से हम कंपनी फीचर्स पर जाएंगे और इसके बाद हम जाएंगे स्टेटरी एंड टैक्सेशन पर, क्योंकि टैक्सेशन के जितने भी ऑप्शंस होते हैं वो सब आपको स्टेटरी एंड टैक्सेशन पे ही मिलते हैं। इसके बाद अब आपको यहाँ से अपनी कंपनी चूज करनी है और आपको यहाँ से एंटर करना है। एंटर करने के बाद में आपको थर्ड नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा इनेबल value added tax, इसको आपको यस कर लेना है और यस करने के बाद आपको वापस एक बार एंटर करना है। फिर आपको दूसरा ऑप्शन मिलेगा सेट अल्टर VAT डिटेल्स, इसको भी आपको यस कर लेना है। जब आप इसे यस करेंगे तो आपको यहाँ से काफ़ी सारी VAT की डिटेल्स देनी होती हैं। अगर आपके में ये सारी डिटेल्स ना आए तो आपको यहाँ से एफ ट्वेल्व प्रेस करना है और एफ ट्वेल्व प्रेस करने के बाद जैसे यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है show date from which VAT is applicable, इसे आप यस कर लीजिएगा। फिर शो एडिशनल डिटेल्स, इसे भी आप यस कर लीजिएगा, तो आपके सामने VAT की और भी डिटेल्स आ जाएंगी। ठीक है, अब आपको यहाँ से अपना स्टेट चूज करना है और फिर आपको यहाँ से VAT एप्लीकेबल फॉर्म में एक डेट देनी है कि VAT आपकी कंपनी में कब से एप्लीकेबल हो रहा है। तो जैसे मैंने यहाँ पे कोई डेट दे दी है एक अप्रैल, ठीक है, और मैंने यहाँ से दे दिया दो हज़ार पंद्रह। जब से हम अपनी कंपनी में इसको एप्लीकेबल करना चाहते हैं तब से हम एक डेट यहाँ पर एंटर कर देंगे।
इसके बाद आता है टिन नंबर। तो टिन नंबर वो नंबर होता है जब हम VAT यूज कर रहे होते हैं, हम कोई बिजनेसमैन होते हैं, तो जब हम VAT का रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो हमें रजिस्ट्रेशन कराते टाइम एक टिन नंबर मिलता है, ठीक है, जिसे कहते हैं टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर। VAT का रजिस्ट्रेशन कहाँ से होता है ये मैं आपको बता दूँ। तो VAT का रजिस्ट्रेशन कराने के लिए हम अपने राज्य के जिस भी शहर में हैं उस शहर में हर जगह क्या होता है कि सेल्स टैक्स डिपार्टमेंट होते हैं या फिर कॉमर्स टैक्स डिपार्टमेंट होते हैं, तो उनमें जाके हमें अपना VAT का रजिस्ट्रेशन कराना होता है। तो हम VAT के रजिस्टर्ड, अ, एक, अ, कस्टमर बन जाते हैं, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर अपना टिन नंबर देना होगा। टिन नंबर जनरली 10 से 12 डिजिट का होता है, तो जैसे मैंने अपना टिन नंबर यहाँ पे दे दिया है 11 डिजिट का, ठीक है, इस तरीके से। इसके बाद हम इसे एंटर करेंगे। फिर आपको inter state sales tax number देना है। अगर आपका इंटर स्टेट सेल्स, अगर आप इंटर स्टेट का मतलब ये होता है कि अगर आप इंटर स्टेट अंतरराज्यीय भी अगर आप कोई अपना ट्रेडिंग कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, तो आपको यहाँ पर inter state sales tax number भी लेना होता है, जिसे हम I S T number भी कहते हैं। तो अगर आपके पास ये है तो ठीक है, अगर आप सिर्फ अपने राज्य में ही ट्रेडिंग करते हैं तो आप इसे नहीं देंगे। इसके बाद आता है आपका C S T registration date. आपने वो सी एस टी मतलब सेंट्रल सेल्स टैक्स का रजिस्ट्रेशन आपने कब कराया वो डेट आप यहाँ पर दे सकते हैं अगर आपने कराया है तो, ठीक है। अदरवाइज फिर आता है periodicity of e VAT annexures. आप अपना VAT जो है वो आप मंथली, अ, पे करते हो या फिर आप क्वार्टरली पे करते हो, ठीक है। तो मंथली क्वार्टरली जैसे आप पे करते हैं उसे आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। इसके बाद सेट अल्टर टैक्स रेट डिटेल्स, आप यहाँ पर टैक्स का रेट डिटेल्स वगैरह आप यहाँ पर एंटर कर सकते हो यस करके, तो आपको यहाँ पर VAT का रेट देना होगा। लेकिन हम यहाँ पर VAT का रेट इसलिए नहीं देंगे क्योंकि VAT जो है वो हर आइटम पर सबके अलग-अलग VAT के रेट्स होते हैं। हर आइटम पर अलग-अलग रेट्स लगाए जाने की वजह से हम यहाँ पर कोई भी एक रेट फिक्स नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगला हम इसे, इसे हम नो कर देंगे। अगला ऑप्शन है define VAT commodity and tax details as masters. इसे आप यहाँ पर, अ, यस नो करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इसके बाद अगला ऑप्शन आता है डीएक्टिवेट फॉर्म, और फिर ऐसे ही अथॉराइज पर्सन कि आपने VAT का रजिस्ट्रेशन कराया है तो उसके अथॉराइज पर्सन कौन है। तो जैसे मैंने यहाँ पर कोई भी एक अथॉराइज पर्सन दे दिया है, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर दे दिया अमन, ठीक है। उसके बाद उनकी डिटेल्स जैसे son of, daughter of, wife of, तो आप यहाँ पर ऐसे दे सकते हैं। स्टेटस डिजिग्नेशन आप यहाँ पर दे सकते हैं कि उनका स्टेटस क्या है, क्या डिजिग्नेशन है उनका। उसके बाद प्लेस उनका दे सकते हैं। एक्सेसिंग अथॉरिटी को अगर किसी के पास आपके रजिस्ट्रेशन का एक्सेसिंग अथॉरिटी है तो आप उसका भी यहाँ पर दे सकते हैं। नेम ऑफ सर्कल सेक्टर, आपका सर्कल या फिर सेक्टर कौन सा है वो आप दे सकते हैं। आप यहाँ पर अपना ब्रांच दे सकते हैं। और उसके बाद आता है इंटाइटलमेंट सर्टिफिकेट नंबर, ये आप अगर, अगर आपके पास है तो आप ये भी दे सकते हैं और यहाँ पर आप उसका डेट दे सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही आपको टैक्स इनवॉइस में मिलेगा अथॉराइज्ड बाई टैक्स आपका किसने अथॉराइज किया है, क्या डिजिग्नेशन है, इशू किसने किया है और उसका क्या डिजिग्नेशन है।
तो आप ये सारी डिटेल्स देने के बाद इसे एंटर करके सेव कर देंगे। सेव करने के बाद में आपको यहाँ से भी इसको कंट्रोल ए से सेव कर देना है। ये सारी डिटेल्स आप एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा। आप इसे कंट्रोल ए से सेव करिए और वापस से आप इसे यहाँ से कंट्रोल ए से सेव कर दीजिए। तो VAT को हमने इनेबल कर दिया है, हम बाहर आ जाएंगे यहाँ से, ठीक है। अब हम VAT के क्रिएट करेंगे लेजर्स। तो VAT के जब हम लेज़र, अ, क्रिएट करेंगे तो मैं आपको बता दूं कि VAT में हमें चार लेज़र बनाने होते हैं, ठीक है। जैसे जीएसटी में हमने आपको लेज़र बनाना बताया था, जीएसटी में आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी ऐसे सब होते हैं, पर VAT पे हमें सिर्फ चार लेज़र बनाने होते हैं, एक परचेज का, एक सेल्स का, एक इनपुट VAT का और एक आउटपुट VAT का। परचेज सेल का क्योंकि हम चीज़ लोगों से चीज़ें परचेज करते हैं, सेल करते हैं, और इनपुट VAT मतलब वो होता है कि जो हमारे पास जब हम कोई सामान सेल करते हैं उस पर जो हम कस्टमर से VAT लेते हैं उसको हम इनपुट VAT में रखेंगे, और जब हम सामान कोई परचेज करते हैं तो उस पर जो हम अपने, अ, सेलर को जो हम VAT देते हैं उसे हम आउटपुट VAT वाले लेज़र में रखते हैं। तो हम अकाउंट्स इन्फो पर आएंगे और यहाँ से हम लेज़र क्रिएट कर लेंगे। लेज़र क्रिएट करते टाइम अगर आपको कभी ऐसा हो कि आपका वे-, VAT सब पे अलग-अलग है, तेरह परसेंट है, किसी पे अलग-अलग सब पे परसेंटेज है, और अगर आप अलग-अलग लेज़र में उसको अलग-अलग परसेंटेज के हिसाब से अगर आप उसे अपनी एंट्री करना चाहते हो ताकि तेरह परसेंट जिन पे VAT है उन सब का हम परचेज तेरह परसेंट वाली में करें, किसी पे अगर अठारह परसेंट लग रहा है, किसी पे अगर पंद्रह परसेंट लग रहा है, तो हम उन्हें स्पेसिफिक लेज़र में हम उन एंट्रीज को रिकॉर्ड करें। तो ऐसी सिचुएशन में आप चाहें तो आप परचेज लेज़र में यहाँ पर रेट भी दे सकते हैं कि ये तेरह परसेंट वाली है, ठीक है, परचेज एट रेट तेरह परसेंट। तो ऐसे आपको याद रहेगा कि ये तेरह परसेंट वाला परचेज का लेज़र है। परचेज का अंडर ग्रुप हमेशा होता है परचेज अकाउंट्स, ठीक है। इसके बाद इन्वेंट्री वैल्यू जो अफेक्टेड को आप यस कर देंगे। टाइप ऑफ लेज़र को आप यहाँ से डिस्काउंट इनवॉइस trending ये नहीं देने के बजाय आप not applicable करेंगे, और इस जीएसटी एप्लीकेबल, जीएसटी को आप एप्लीकेबल करना चाहते हैं या नहीं, तो आप जीएसटी हम नहीं एप्लीकेबल करना चाहते तो not applicable कर देंगे। इसके बाद आता है it VAT CST applicable, तो इसे हम एप्लीकेबल करेंगे, और VAT की हम डिटेल्स यहाँ से इसका रेट वगैरह अभी भी नहीं देंगे, ठीक है। तो इसे हम यहाँ से क्या कर देंगे, इसे हम नो ही कर देंगे, ठीक है। तो नो करने के बाद अगला ऑप्शन आता है include in accessible value calculation form, तो इसे हम यहाँ से not applicable करेंगे और इसे हम ऐसे सेव कर देंगे, ठीक है। फिर सेव करने के बाद में अगला लेज़र आप यहाँ से क्रिएट करेंगे सेल्स का। सेल्स में भी हम दे देते हैं sales at the rate thirteen percent. इसका अंडर ग्रुप रहता है सेल्स अकाउंट्स, और इसके बाद इसे हम यस करके ये not applicable करेंगे, जीएसटी को not applicable कर देंगे। इसके बाद VAT को एप्लीकेबल करेंगे, इसका रेट हम यहाँ से नहीं देंगे और इसमें हम इसे भी not applicable कर देंगे और इस तरीके से इसे हम सेव कर देंगे। अब हम यहाँ से एक लेजर क्रिएट कर लेंगे इनपुट VAT.
Input VAT at the rate thirteen percent, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ से इसका अंडर ग्रुप कर देंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस। फिर हम इसमें टाइप ऑफ ड्यूटी टैक्स में ले लेंगे VAT, और VAT लेने के बाद में appropriate tax value in purchase invoice को हम यहाँ से यस कर देंगे। यस करने के बाद परसेंटेज ऑफ कैलकुलेशन हम यहाँ पर नहीं देंगे और इसे हम नॉट एप्लीकेबल करते हुए सेव कर देंगे। इसके बाद हम एक और लेजर यहाँ पर बना लेंगे आउटपुट VAT के नाम से, जिसमें भी हम इसका रेट दे देंगे थर्टीन परसेंट ताकि हमें याद करने में आसानी रहे। फिर हम इसका भी अंडर ग्रुप यहाँ से कर देंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस, और यहाँ से हम ले लेंगे टाइप ऑफ ड्यूटी टैक्स में VAT, और इसके बाद इसे भी हम यहाँ से एंटर करते हुए, इसे यस करके एंटर करते हुए इसे भी हम सेव कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप VAT में चारों अपने लेज़र क्रिएट कर सकते हैं। अगली क्लास में मैं आपको बताऊंगी कि VAT में, अ, परचेज और सेल्स की एंट्री कैसे करते हैं और VAT कैसे उस पर एप्लीकेबल किया जाता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखिए। Thanks for watching, have a nice day.